ॐ श्री परमात्मने नमः।
अब तक हमने अर्जुन के अहंकार का उदय को लेकर चर्चा की थी। अब अर्जुन के मन की स्थिति, जब अर्जुन का रथ दोनों सेनाओं के बीच में Shri Krishna लाकर खड़ा करते हैं, तो उस वक्त अर्जुन के मन की स्थिति क्या थी, उसके बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे। अहंकार का एक उत्कृष्ट रूप भी होता है जो आत्मकल्याण के लिए अत्यंत सहायक है। ऐसे उत्कृष्ट अहंकार का भाव अपने अंदर प्रदर्शित होने वाले गुणों को और भी अधिक उन्नत करने के लिए मनुष्य को प्रोत्साहित करता है और समाज, देश और संसार के लिए हितकर कर्मों में उसे प्रवृत्त कर देता है। जैसे अपने को भगवान का भक्त समझते हुए और भगवान को संसार के रूप में व्यक्त समझते हुए सर्वहितकारी कर्मों में व्यस्त रहना, तो भगवान की भक्ति का अहंकार होना बहुत अच्छा है। सो 26 से लेकर 29 तक के जो श्लोक हैं, अभी मैं उसके बारे में थोड़ी चर्चा आपके साथ करूंगी। अर्जुन का जो Moh है वो संसार की रचना करते हुए भगवान जब भांति भांति के जीव जंतु और स्त्री पुरुषों को उत्पन्न करते हैं, यह सृष्टि उनके द्वारा ही बनाई गई है। तो इन स्त्री पुरुषों में मनुष्य कुछ कुछ से स्नेह से संबंध मानते हुए एक सृष्टि अपनी सृजित कर सकता है और कुछ से जैसे संबंध जो है अपने निकट संबंधी को आप ले सकते हैं, माता पिता, भाई बहन, चाचा दादा, गुरु, पुत्र, मित्र इत्यादि। इन संबंधों की रचना मनुष्य जो है वो स्वयं करता है और इनके प्रति मनुष्य का स्नेह जो है वो होना स्वाभाविक होता है। इससे एक ओर तो वो अपने लिए हितकर भाव धारण करता है और दूसरी ओर उनसे अपने हित साधन की भी कुछ आशा कर लेता है। इस स्नेहपूर्ण संबंधों के प्रति हितकर भाव रखने के कारण बहुत से कर्तव्यों की रचना भी हो जाती है, किंतु कभी कभी इन हितकर भावों से प्रेरित होकर मनुष्य अन्य व्यक्तियों के प्रति अहितकर कर्म करने में प्रवृत्त हो जाता है। ऐसा करना उसके लिए श्रेयस्कर नहीं होता, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति को अपने प्रति किए गए अहितकर कर्म से कुछ न कुछ उद्विग्नता अवश्य होती है। दूसरे व्यक्तियों के प्रति अहितकर कर्म करते हुए उसे सोचना चाहिए कि उसके ऐसा करने से उन्हें भी वैसे ही उद्विग्नता होगी। अर्थात जब आप कोई भी चीज़ आपको बुरी लगे कि कोई आपके लिए कर रहा हो, आपको दुख पहुंचा रहा हो, या जिस भी तरह की धारणा वो आपके प्रति रख रहा हो, वही धारणा अगर आप दूसरों के प्रति रखेंगे तो उसे भी उतनी ही तकलीफ होगी। तो विचार ऐसे रखिए कि जिस विचार से अगर कोई और आपके साथ वही विचार करे तो आपको जिस तरह की तकलीफ हो सकती है वही तकलीफ दूसरे को ना हो। सो मनुष्य को निस्वार्थ कर्तव्य करने की प्रेरणा होनी चाहिए। उस संदर्भ में किए हुए चीज़ों को करने से कोई हानि नहीं होती, किंतु अधिकांश रूप में ये होता है कि इस प्रकार के संबंध जो हम अपने निकट संबंधियों से <clears throat> जोड़ते हैं वो हमें कहीं ना कहीं संयोग जनित सुख की आशा हमारे मन में उत्पन्न करा देती है और उन्हीं के द्वारा किए हुए अहितकर कर्म जो हैं वो उनके करने से हमारे मन में दुख होता है और उन्हीं से हानिकर प्रतिक्रियाओं का बीज जो है वो भांति भांति रूप से हमें कष्ट देता है। किंतु अगर हम परिस्थितियों के अनुसार धर्मोचित व्यवहार करने से मनुष्य इस स्नेहपूर्ण संबंधों के प्रति अपना जो एक दायित्व होता है उसका निर्वाह करते हुए स्वयं भोग आसक्ति से मुक्त हो जाता है। अर्थात अगर आप दूसरों के लिए सोचें, हमेशा दूसरों के बारे में कि हितकर चीज़ों को ध्यान में रखकर अगर आप इन चीज़ों को करते रहे तो वो इन सब चीज़ों से आपका मन जो है अशांत होने से बचेगा और आप भोग आसक्ति से मुक्त हो सकते हैं। ऐसा व्यवहार ममत्व पर आधारित ना होकर समत्व पर आधारित होता है और यह मनुष्य के लिए योग प्राप्ति का अचूक साधन बन जाता है। तो जोड़ अपने अपने मन में किसी के प्रति जो जोड़ है वो आप रखिए, लेकिन हमेशा ये नहीं कि ये मेरा है तो इसके साथ मुझे जोड़ बनाना है। सबके साथ वही भावना आपकी होनी चाहिए। अर्जुन के मन की जो परिस्थिति है उसको जानते हुए हम ये देखेंगे कि तत्रा पश्य स्थितान पार्थ पितृनत पितामहान आचार्यन मातुलान भात्र पुत्रान पौत्रान सखीस्तथा। इसके उपरांत पृथा पुत्र अर्जुन ने दोनों सेनाओं में स्थित हुए पिता के भाइयों को, पितामहों को, आचार्यों को, मामाओं को, पुत्रों को, पौत्रों को तथा मित्रों को, ससुरों और सुहृदों को भी देखा। तो इनको सामने अपने देखते हुए उसके मन में, अर्जुन के मन में उस समय एक अजीब सा Moh पैदा हो रहा था कि क्या मैं इन सब के समक्ष खड़ा हूँ अभी इस वक्त, और मैं इन सब के साथ लड़ने के में सक्षम हूँ, क्या मैं कर पाऊंगा। ये जो एक फीलिंग है ये हम सभी इसके बीच में से निकलते हैं और कभी ना कभी जब हम अपनों से दुखी होते हैं तो ऐसी परिस्थिति हर इंसान की ज़िंदगी में आता है। ये 26वां श्लोक था चैप्टर 1 का। अगला श्लोक जो है वो 27वां श्लोक है और 26 और 27 श्लोकों में ये इस जब सामने खड़े अपने भाई बंधु जनों को देखते हैं अर्जुन, तो उनके मन में कैसी परिस्थिति उत्पन्न होती है उसके बारे में चर्चा है। श्वशुरान सुहृदश्चैव सैन्ययोरुभयोरपि तान समीक्ष्य स कौन्तेय सर्वान् बन्धूनवस्थितान्। इस प्रकार उन खड़े हुए संपूर्ण बंधुओं को देखकर कुंती पुत्र अर्जुन ने अत्यंत करुणा से युक्त शोक करते हुए कहा, अपने पितामह, गुरु और बंधु बांधवों को अपने समक्ष देखकर अर्जुन के मन में एक अत्यंत विषाद उत्पन्न हुआ। इसी वजह से इस चैप्टर का नाम Arjun Vishad yog रखा गया है कि इस युद्ध में तो मुझे इन पूज्य महानुभावों और प्रियजनों की मृत्यु का भागी होना पड़ेगा। ऐसा जो विचार है उनके मन में ये आना शुरू हुआ। इस विषाद से होने वाले अपने मन के भावों को अर्जुन किस प्रकार कहते हैं ये बताते हुए आगे के श्लोक संजय बताते हैं धृतराष्ट्र को। अर्जुन उवाच कृपया परयाविष्टो विषीदन्निदमब्रवीत् दृष्ट्वेवं स्वजनं कृष्णं युयुत्सं समुपस्थितं सिद्धन्ति मम गात्राणि मुखं च परिशुष्यति वेपुथश्च शरीर में रोमहर्षश्च जायते। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, युद्ध की इच्छा वाले खड़े हुए स्वजन जो मेरे अपने हैं, इस पूरी समुदाय को देखकर मेरे अंग जो है वो शिथिल हुए जा रहे हैं। मैं अपने आप में नहीं हूँ। मेरा मुख, मेरा गला सब सूखा जा रहा है, मेरे शरीर में कंपन, रोमांच भी हो रहा है और मैं ऐसी परिस्थितियों को देखकर मैं समझ नहीं पा रहा हूँ मैं क्या करूँ। तो ये जो परिस्थिति है अर्जुन के मन में जो Moh है उसके बारे में कहा गया है। तो संसार की जो रचना जब भगवान ने की तो उसमें भली भांति भांति के जीव जंतु, स्त्री पुरुषों का उत्पन्न हुए। ये सृष्टि जो है ईश्वर की बनाई हुई है और इसमें स्त्री पुरुष में मनुष्य को स्नेह के संबंध, जैसे मैंने पहले कहा, स्नेह के संबंधों को जोड़ता रहता है। तो ये जो फीलिंग है जो अर्जुन अभी इस वक्त फील कर रहे हैं अपने अंदर, मैं इन लोगों को देखूंगा तो मैं कैसे इनके साथ युद्ध करूंगा, मैं कैसे कर सकूंगा जो मैं यहाँ करने आया हूँ। इनमें कौन है जो मेरे साथ युद्ध करने के योग्य है। किंतु एक क्षण में ही भाव परिवर्तन के कारण इस स्वजन समुदाय को देखकर उनके अंग शिथिल होने लगे, सो मुख सूखने लगा और शरीर कांपने लगा। इन सब से प्रभावित होकर फिर अर्जुन कहते हैं, गांडीवं संसते हस्ता तक्तचैव परिदह्यते न च शक्नोम्यवस्थातुं भ्रमतीव च मे मनः।
हाथ से उनके गांडीव धनुष जो है गिर गया, क्योंकि वो अजीब सा फील कर रहे थे अपने अंदर, उनकी शरीर में शिथिलता आ रही थी और उनका सारा शरीर जो है जल रहा था। मन में तरह तरह के भ्रम उत्पन्न हो रहे थे कि मैं क्यों कर रहा हूँ और क्या मैं कर पाऊंगा, क्या मैं इनके सामने अपना धनुष उठा पाऊंगा। वो कहते हैं कि मैं खड़ा रहने में भी समर्थ नहीं हो पा रहा हूँ, मैं कैसे इनके समक्ष युद्ध कर पाऊंगा। निमित्तानि च पश्यामि विपरीतानि केशवः न च श्रेयोऽनुपश्यामि हत्वा स्वजनमाहवे। कहते हैं हे केशव, जो लक्षणों को मैं देख रहा हूँ, मैं अपने विपरीत खड़े खड़े जिन लोगों को मैं देख रहा हूँ, ये मेरे अपने हैं और मैं इस युद्ध में अपने ही कुल को मारकर मैं कैसे कल्याण का रास्ता ढूंढ सकता हूँ? ये कैसे संभव है कि मैं अपने ही स्वजनों को मारकर, अपने ही कुल को मारकर कल्याण कर सकता हूँ? तो ये Moh की दशा में अर्जुन की जो स्थिति है, उसमें ये वो जब अपने शरीर को ही अपने वास्तविक स्वरूप समझ रहे हैं, इसीलिए ये उनकी स्थिति है। यद्यपि उनकी ये जो भ्रांति है वो बुद्धि संगत नहीं है, तथापि अविचार के कारण इसी को अपना स्वरूप समझने का भ्रम उनके मन में दृढ़ होता जा रहा है। इस विचार से दृढ़मूल होने को ही जीव रूप में मनुष्य की पहली दुर्भेद ग्रंथि कहा जाता है। अर्थात इस शरीर को ही अपना समझते हुए और अपने लोगों के प्रति ममत्व की भावना जो उनके मन में जाग रही है, उसमें ही उनकी बुद्धि पर जो है गांठ पर गांठ लगती जा रही है। तो इस ममता की गांठ को ही जीव की दूसरी दुर्भेद ग्रंथि हम कहते हैं। इन दोनों ग्रंथियों के कारण मनुष्य अपने शरीर को सुख देने और स्वजन संबंधियों को सुखी रखने के लिए जीवन भर व्यस्तता में निकाल देता है। साथ ही शरीर के संबंधियों से सुख प्राप्ति की आशा उसके मन को सदैव चंचल रखती है। अपने शरीर को सुख देने की चिंता और शरीर के संबंधों से सुख प्राप्ति की आशा ही मनुष्य का Moh कहा जाता है। मनुष्य का जो ये Moh है, वो Moh का जो अर्थ है वो मूढ़ता अथवा मूर्खता है। कुछ लोगों का ये विचार होता है कि Moh और Prem समानार्थक है। ये विचार अत्यंत भ्रमपूर्ण है। Moh और Prem दोनों में मन का लगाव तो एक सा ही होता है, किंतु उस लगाव की दिशा जो है वो सर्वथा विपरीत दिशा में होती है। Moh में अपने लिए सुख प्राप्ति की इच्छा प्रधान होती है, किंतु Prem में प्रेमा के सुख की इच्छा ही प्रधान होती है।
सुख देने का भाव दृढ़ हो जाने पर मनुष्य बड़े से बड़ा त्याग हर्षपूर्वक करता है। प्रेमास्पद के लिए बड़े से बड़ा कष्ट उठाने को भी वो हर्षपूर्वक तत्पर रहता है। इसका सर्वोत्तम उदाहरण अपनी संतान के प्रति माँ का Prem है। यद्यपि इस Prem को कभी कभी Moh का, किंतु वास्तव में यह Prem का सर्वोत्तम उदाहरण है। संसार में कर्तव्य का निर्धारण अधिकांश रूप में पारिवारिक अथवा सामाजिक परंपराओं के आधार पर होता है। ये परंपराएं धर्म और सामाजिक नियमों के द्वारा नियंत्रित होनी चाहिए, किंतु कर्तव्य पालन करने में कभी कभी पारिवारिक Moh से बाधा उपस्थित हो जाती है। उस समय मनुष्य जो है वो संशय में पड़ जाता है कि क्या करना उसका कर्तव्य है। इसके ऐसे असंख्य उदाहरण हर रोजमर्रा की जिंदगी में हम देख सकते हैं, पर कुछ उनमें से उदाहरण जो है मैं आप शेयर करूंगी। शिक्षा का वास्तविक उद्देश्य जो है वो हर बालक का शारीरिक और मानसिक विकास है। उसके लिए व्यायाम, पौष्टिक आहार, पाठ्यक्रम में निर्धारित पुस्तकों का अध्ययन आवश्यक होता है। यदि विद्यार्थी वर्ष भर नियमित रूप से पुस्तकों का अध्ययन करे तो वो ऑटोमेटिक परीक्षा में जो है वो अच्छे अंक प्राप्त कर सकता है। किंतु अभिभावक गण इस ओर ध्यान न देकर परीक्षा का समय उपस्थित होने पर ही कुछ चिंतित होते हैं। उस समय अच्छे अंक पाने की इच्छा से कुछ विद्यार्थी परीक्षा में नकल करने की योजना बनाते हैं और अभिभावक के सामने ये समस्या आ जाती है कि यदि वो इस योजना में आर्थिक सहायता देता है तो बालक पकड़े जाने पर दंड का भागी हो सकता है, किंतु यह सहायता अगर वो नहीं देता तो परीक्षा में उत्तीर्ण होने से भी वो चूक जाता है। तो ऐसे समय में बहुधा ये देखा गया है कि अभिभावक इसमें से पहले विकल्प को आसान समझते हुए अपना लेता है और बालक के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर बैठता है, यानी वो उसको नकल कराने की में सहायता करता है और ये भूल जाता है कि नकल से पास होते हुए उस चीज़ को वो सीख नहीं रहा है, वो आगे बढ़कर भविष्य में जो है वो कुछ नहीं कर पाएगा। कभी ऐसा देखने को मिलता है कि परिवार पालन करने की व्यवस्था समझकर कुछ व्यापारी जो है वो जानबूझकर भी खाद्य पदार्थों में हानिकारक पदार्थों की मिलावट करने को उद्यत हो जाते हैं और समझते हैं कि ऐसा करना तो व्यवहार में सफलता के लिए आवश्यक है। मन में बैठे अहंकार के कारण वे स्वयं अपने लिए मिलावट वाली वस्तु को लेना उचित नहीं समझते, किंतु लाभ के मोहवश वो ऐसा करने अन्य व्यक्तियों के साथ करने में बिल्कुल भी संकोच का बोध नहीं करते। कभी कभी अपमान बोध होने पर अथवा कोई अप्रत्याशित घटना होने पर अपमान अथवा हानि करने वाले के विरुद्ध मन में हिंसा अथवा प्रतिहिंसा की भावना जाग उठती है। उस समय मन का अहंकार मनुष्य को इस भाव में दृढ़ कर देता है कि उसका अपमान अथवा होने वाले हानि जो है उसके साथ नहीं होनी चाहिए थी, परंतु किसी अन्य व्यक्ति के विरोधी भाव के कारण उसे अपमान अथवा हानि सहन करना पड़ रहा है। ये जो उनके मन की जो परिस्थिति है वो कुंठा जो है वो इक्वल नहीं होती, मतलब अपने लिए वो जो सोचता है वो दूसरे के लिए वो चीज़ नहीं कर पाता। व्यापक रूप से हर व्यक्ति समाज में फैले भ्रष्टाचार को बुरा तो कहता है, किंतु अवसर प्राप्त होने पर अहंकार के कारण न तो वो स्वयं भ्रष्टाचार के खिलाफ खड़ा होता है और न ही अपनी संतान को उस भ्रष्टाचार से के खिलाफ खड़ा होने की शिक्षा देता है। उल्टे वो समाज में व्याप्त भ्रष्टाचार की खाली दुहाई देते हुए अपने आप को उससे बाहर रखकर वो खाली दूसरों पर दोष मढ़ता चलता है। इस प्रकार के कई उदाहरण मनुष्य के जीवन में प्रतिदिन उपस्थित होते रहते हैं और इन सब का आधार यही है कि अपना शरीर ही अपना वास्तविक स्वरूप उनको लगता है। उनको लगता है शरीर ही सब कुछ है और मैं ही सब कुछ हूँ, और इससे संबंधित जो अन्य शरीर भी उनको अपने ही लगते हैं, जो Moh की परिस्थिति में होते हैं, अपना परिवार, स्वजन। तो यही अहंकार का निम्न तथा क्षुद्र रूप है। इसके वश में होकर मनुष्य अपने वास्तविक आत्मस्वरूप से विमुख हो जाता है। धीरे धीरे भगवान पर भी उसका विश्वास अत्यंत क्षीण हो जाता है और फिर लगभग धीरे धीरे वो विलुप्त हो जाता है, क्योंकि उसको लगता है मैं सब कुछ कर सकता हूँ, मैं ही मैं हूँ चारों तरफ। मैं जो मैं का अहंकार है वो ही नाश कर देता है। तो ऐसा समझना बहुत बड़ी भूल है। अहंकार का एक उत्कृष्ट रूप भी होता है जो आत्मकल्याण के लिए अत्यंत सहायक है। ऐसे उत्कृष्ट अहंकार का भाव अपने अंदर प्रदर्शित होने वाले गुणों को और अधिक उन्नत करने के लिए मनुष्य को प्रोत्साहित करता है और समाज, देश और संसार के लिए हितकर कर्मों में उसे प्रवृत्त कर सकता है। जैसे अपने को भगवान का भक्त समझते हुए और भगवान को संसार के रूप में व्यक्त समझते हुए सर्वहितकारी कर्मों में अपने आप को लगा देना, अपने आप को व्यस्त रखना। प्रत्येक सत्कर्म को भगवान की सेवा का अनुपम अवसर समझते हुए उसे निष्काम भाव से फल की आसक्ति को त्याग करके करते रहना। भगवान की भक्ति का महत्व समझते हुए अपने ही स्वजनों, बंधु बांधवों और मित्रों को भी भगवान की भक्ति, संकीर्तन, सदग्रंथ अध्ययन, सत्संग आदि में उनको भी प्रवृत्त करना। इन भांति भांति के जो तरीके हैं, इनको करने से आपको भगवान का जो रूप है और संसार का जो सेवक मानने के अलावा किसी और तरफ ध्यान न देना और भगवान का और उन्हीं के व्यक्त रूप संसार का सेवक मानने के अहंकार को भूलकर भी हमें त्याग नहीं करना चाहिए। और इस पे एक तुलसीदास जी की बड़ी सुंदर ये लाइनें हैं, अस अभिमान जाई जनि भोरे, मैं सेवक रघुपति पति मोरे। ये रामचरितमानस के आरण्य कांड के दोह में से लिया गया है कि ऐसा अभिमान उत्कृष्ट अहंकार होता है। वास्तव में तो ये भक्ति की पराकाष्ठा है। अपने मन में रहने वाले अहंकार उत्कृष्ट कोटि का है या निकृष्ट, इसका पहचान करना प्रत्येक व्यक्ति के लिए अत्यंत आवश्यक है। यह पहचान करना अत्यंत सरल भी है। यदि किसी अन्य व्यक्ति का अहंकार निकृष्ट प्रतीत हो और उसके प्रति मन में रोष या विरोध का भाव हो तो समझ लेना चाहिए कि हम स्वयं निकृष्ट अभिमान से ग्रसित हैं। यदि उसके प्रति करुणा का भाव हो और इसके लिए कल्याण का भाव जागृत हो तो अपने उत्कृष्ट अहंकार का द्योतक है। अर्थात अहंकार करना अच्छी बात है, पर जब तक ये अहंकार ईश्वर भक्ति में लगी हुई हो और मनुष्य की अच्छाई के लिए यूज हो रही हो तो ऐसा अहंकार करना अच्छा कहा गया।